नमस्कार दोस्तों, India ab bolega न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। वाराणसी के पिंडरा विधानसभा क्षेत्र के कांग्रेस के उम्मीदवार Ajay ray पर देशद्रोह का मामला दर्ज किया गया है। 31 जनवरी को एक जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ लोगों को भड़काकर उनके खिलाफ कथित तौर पर नफरत फैलाने का मामला दर्ज किया गया है। जिला चुनाव अधिकारी कौशल राज शर्मा ने कहा कि राय द्वारा भड़काऊ भाषण का एक मामला सामने आया था, जिसके बाद से उनसे स्पष्टीकरण मांगा गया था। रिटर्निंग ऑफिसर को मामले की जांच करने के लिए कहा गया था। एक पुलिस उप निरीक्षक की शिकायत पर प्राथमिकी दर्ज की गई है, जो चार सदस्यीय तथ्य खोज दल का हिस्सा था। प्राथमिकी में कहा गया है कि 31 जनवरी को राय ने रजीत तारा गांव में बिना किसी सक्षम अधिकारी की अनुमति लिए एक जनसभा की। इस जनसभा में अपने भाषण के दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री के खिलाफ अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था, जो नफरत दुश्मनी को बढ़ावा दे सकता है और शांति भंग कर सकता है। कांग्रेस विधायक पर आदर्श आचार संहिता और कोविड 19 प्रोटोकॉल के उल्लंघन के लिए लोगों को बिना अनुमति के सार्वजनिक सभाओं के लिए इकट्ठा करने और, और उल्लिखित शांति भंग करने का प्रयास करने का मामला दर्ज किया गया है। कांग्रेस विधायक ने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत भारतीय जनता पार्टी के साथ की थी और उन्नीस सौ छियानवे से 2007 के बीच भाजपा के टिकट पर कोलासला विधानसभा क्षेत्र से लगातार तीन बार जीत हासिल की थी। 2009 में लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए टिकट से वंचित होने के बाद उन्होंने भाजपा छोड़ दी और समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ने में असफल रहे। बाद में वह कांग्रेस में शामिल हो गए और 2012 में पिंडरा विधानसभा क्षेत्र से जीत हासिल की। वे 2019 के लोकसभा चुनाव में PM मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ा था और काशी विश्वनाथ धाम परियोजना के लिए इमारतों को ध्वस्त किए जाने पर चिंता भी व्यक्त की थी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।